पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि नाहिद तानिया के साथ ज़बरदस्ती करता है, उसके बाद तानिया की तबीयत खराब हो जाती है और नाहिद उसे उसी हालत में छोड़ के चला जाता है और उसकी तरफ़ देखता भी वहीं दूसरी तरफ़ करीम ऑफ़िस जा रहा होता है तो वो देखता है कि दिया पैदल चल रही है तो वो सोचता है कि मैं दिया की हेल्प कर दूँ। तो करीम गाड़ी रोक देता है और दिया को कहता है, चलो मैं तुम्हें ऑफ़िस छोड़ दूँगा। दिया जाना तो नहीं चाहती, पर मजबूर मजबूर करीम के साथ जाना पड़ता है। वह आगे दिया करीम के गाड़ी में बैठ जाती है तो करीम दिया को कहता है, तुम्हारी बहन तो तुमसे ज़्यादा हॉट है, क्या मैं उसे पटा लूँ? उसके बाद मैं तुम्हारा जीजा बन जाऊँगा, कितना अच्छा रहेगा। तो ये बात सुनकर दिया को गुस्सा आ जाता है और कहती है, तुम क्या पगला गए हो? तुम्हारे पास दिमाग दिमाग नहीं है? मेरी बहन तो तुम्हारे तरफ़ देखेगी भी नहीं। तो करीम कहता तुम्हें क्या जलन हो रही है? और करीम दिया के करीब जाने की कोशिश करता है, उसे किस करने ही वाला होता है तो दिया उसे कस के मार देती है। बेचारे करीम की हालत ही खराब हो जाती है। और ये सब चीज़ सारे स्टाफ देख रहे होते हैं और दिया के बारे में गलत भावनाएँ सभी बना लेते हैं।
और वहाँ
आगे ये न्यूज़ पूरी तरह से ऑफ़िस में फैल जाती है दिया और करीम का चक्कर चल रहा है और वो दोनों कुछ कर रहे थे गाड़ी में। वहीं दूसरी तरफ़ तानिया को होश आता है और वो उठती है, पर उठने के साथ ही वो नीचे गिर जाती है। तभी उधर से बाइटोंग आती है और चिल्लाने लगती है कि तानिया को क्या हो गया, वो नीचे गिरी हुई है। तो सभी आते हैं और तानिया की देखभाल करने लगते हैं और सभी तानिया के तुम आराम करो, हम लोग यहाँ से जाते हैं और वो लोग वहाँ से चले जाते हैं। तो अब के तानिया से कहता है, तुम्हें क्या हुआ, क्या तुम मुझे बता सकती हो, तुम इतनी कमज़ोर क्यों हो और तुम्हारे साथ क्या हुआ, क्या तुम मुझे बताना चाहोगी? तो तानिया कहती है, मुझे कुछ भी नहीं हुआ, बस मेरी तबीयत खराब है और कुछ भी नहीं। तो अक्की ये कहकर वहाँ से चला जाता है और तानिया खूब रोने लगती है, क्योंकि तानिया किसी को कुछ बता ही नहीं सकती और बेचारी फूट फूट के रोने लगती है।
वह
नाहिर के पास जाता और कहता है, तानिया बीमार है, तुमने उसके साथ क्या किया? तानिया अपने आप को संभाल भी नहीं पा रही है। तो नाहिर कहता है, तुम्हें इससे क्या मतलब, उसकी हालत कैसी है क्या नहीं, तुम अपने काम से काम मतलब रखो। तो अक्की कहता ऐसा नहीं हो सकता, सभी उसे चाहते हैं, मैं, करीम, सभी और पूरे घर वाले उससे प्यार करते हैं, तुम किस किस को रोक सकते हो बताओ मुझे, वो है ही इतनी अच्छी, इसलिए सभी उससे बहुत प्यार करते हैं। तो नाहिर को इस बात पे बहुत गुस्सा आ जाता है और वो अक्की से कहता है, तुम और करीम तानिया से दूर हो, समझे, और उसे कस के एक घुसा मार देता है। और नाहिर अक्की से पूरी तरह से लड़ाई कर लेता है और कहता है, तुम्हें उस औरत से दूर रहना, मैं उसके साथ जो भी करूँ तुमसे उसे कोई लेना देना नहीं है, समझे तुम। और नाहिर वहाँ से चला जाता है अक्की को मार के। आगे नाहिर तानिया के रूम में जाता और तानिया से कहता, तुम कितने सारे मर्दों को ली, क्या तुम्हारा एक से मन नहीं भरता, तुम अपने आप को समझते क्या हो?
क्या
तो तानिया कहती, तुम क्या बकवास बातें कर रहे हो, तुम क्या पगला गए हो, तुम एक नंबर के दुष्ट इंसान हो। और नाहिर की बातें सुनकर तानिया खूब रोने लगती है और कहती है, तुम यहाँ से चले जाओ, समझे, तुम यहाँ से चले जाओ। तो नाहिर कहता, तुम्हें अभी बताता हूँ मैं दुष्ट कैसा हूँ, और उसके साथ जबरदस्ती करने लगता है और उसके साथ वो सो जाता है। बेचारी तानिया रोती रहती है पर उसे कोई बचाने के लिए नहीं आता। वह आगे करीम और दिया दोनों लंच करके आ रहे होते हैं तो चाहत एक प्लान बनाती है, उधर से बीबी और किट्टी दोनों को बुला लेती है और दोनों दिया से लड़ने लगते हैं। और यहाँ पे आपको इन तीनों की कुत्तों बिल्लियों वाली लड़ाई देखने को मिलेगी, लेकिन दिया पे यहाँ पे भी नाटक करने लगती है और चाहत को जलाने के लिए करीम के करीब जाने की कोशिश करती है और कहती है, मुझे बहुत ज़्यादा ही चोट लग गई है। तो करीम उसे अपने बाहों में उठा लेता है। तो चाहत ये सब देखकर और जल जाती है। दूसरी तरफ़ तानिया कहती है, तुम जब मुझसे प्यार नहीं करते तुम मेरे साथ क्यों सो जाते हो? तो नाहिर आके तानिया के पास कहता है, तुम्हें क्या लगता है मैं तुम्हें इतनी आसानी से छोड़ दूंगा किसी के लिए भी, तुम सिर्फ मेरी और तुम मेरे लिए सब कुछ करोगी, समझी? वैसे भी तुमने मेरे साथ जो किया उसका बदला मैं तुमसे लेके रहूंगा, तुम मेरी देनदार हो, समझी? तुमने जो मेरा सब कुछ छीना वो तुमसे मैं वापस लेके रहूंगा, मैं तुम्हारे साथ यही करते रहूंगा। तो तानिया कहती तुम कितने बदमाश हो और दुष्ट कहीं के हो, तुम मेरे साथ ऐसा क्यों करते, और खूब रोने लगती है। तो नाहिर को कोई भी अफसोस नहीं होता तानिया के रोने पर भी, और उसका मजाक बना के वो वहाँ से चला जाता है। तो तानिया खूब फूट फूट के रोने लगती है। आगे तानिया वॉशरूम में जाती है और नाहिर की कही हुई बातों को याद करके परेशान हो जाती है। जो नाहिर ने कहा तुमने मुझसे जो छीना मैं तुमसे वापस लेके और जो मैं तुम्हारे साथ कर रहा हूँ मैं तुमसे बदला लेने के लिए कर रहा हूँ और मैं तुमसे बदला ले रहा हूँ। तो तानिया इसमें सोच में पड़ जाती है, आखिरकार मैंने नाहिर के साथ क्या किया जो वो मुझसे बदला ले रहा है, और अपनी लाइफ को वो कोसने लगती है। वही दूसरी तरफ पिंकी अक्की की देखभाल कर रही होती है। तो पिंकी कहती है तुम्हारे फेस पे क्या हो गया, क्या तुम्हारी लड़ाई हुई है? तो अक्की कहता है हाँ मेरी लड़ाई हुई है मेरे भाई से। तो पिंकी कहता है क्या तुम्हारा भाई बदमाश है जो तुमसे मारपीट करता है? तो अक्की कहती है वो तो मुझे नहीं मालूम, लेकिन उसके बिहेव में चेंज है और तानिया किसी को कुछ बताती भी नहीं है। तो पिंकी अक्की से कहती है मुझे लगता है कि तुम्हारे भाई और तानिया दोनों के बीच में कुछ हुआ है जो कि वो लोग हमें नहीं बता रहे और बहुत कुछ ज़्यादा ही हो चुका है, और वो दोनों सोच में पड़ जाते हैं। वह लागे तानिया नौरीन की थेरेपी दे रही होती है तो नौरीन की तबीयत में थोड़ा सुधार आता है। तो नौरीन बहुत खुश हो जाती है और वो तानिया से कहती है मैं अपने वेडिंग में जरूर ही खड़ी हो जाऊंगी और मेरी वेडिंग बहुत ही अच्छी होगी। तो तानिया कहती है हाँ बिल्कुल होगी, और दोनों एक दूसरे को गले लगाते हैं और अपनी अपनी खुशी जाहिर करते हैं। आगे नौरीन तानिया से कहती है मैं ये सारे कपड़े को चुन रही हूँ जो कि मैं अपनी वेडिंग पे पहनूंगी, क्या तुम्हें इसमें से कोई पसंद है? और वो दोनों उसी को चेक देखने लगते हैं। वह आगे के घर आता और बायोटोम को खोज रहा होता है। तभी उधर से तानिया आती है और कहती है क्या तुम्हें कुछ चाहिए? तो अक्की कहता मैंने तुम्हें आराम करने को कहा था ना, तुम क्यों घूम रही हो? तो तानिया कहती मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तो अक्की कहता तुम तो बहुत कमज़ोर लग रही थी, लेकिन तुम तो अभी ठीक हो, क्या तुम अपने आप को मजबूत बनाने की कोशिश कर रही हो? तो तानिया अक्की की बातों का जवाब नहीं देती। वह आगे सभी डिनर कर रहे होते हैं तो करीम अपने ऑफिस की बातें स्टार्ट कर देता है। तो नाहिद कहता है तुम जब बाहर जा रहे हो तो तुम किसी को साथ में लेके चले जाना एक दो दिन के लिए, दिया तुम्हारे लिए ठीक ही हो क्योंकि वो तुम्हारी सेक्रेटरी है। तो तानिया ये बात सुनकर शौक हो जाती है और नाहिर जानबूझकर दिया का नाम ले लेके तानिया को चिढ़ाने लगता है। आगे वहाँ से नाहिर चला जाता है। तानिया उसके पीछे जाती है और नाहिर को कहती है तुम ऐसा क्यों कर रहे हो, तुम्हारी मुझसे न दुश्मनी, तुम मुझसे बदला लो, मेरी बहन को बीच में क्यों ला रहे हो, उसने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है, तुम्हें जो करना है तुम मेरे साथ करो, तुम मेरे साथ ही ना कर रहे हो, तुम उसको बीच में क्यों ला रहे हो? तो नाहिर कहता है तुम्हें क्या लगता है मैं उसे बीच में लाऊंगा? बिल्कुल नहीं, मैं तुमसे ही बदला लूंगा, वो तो सिर्फ एक मोहरा है जिसे यूज करके मैं तुम्हें अपने पास रख सकता हूँ और मैं तुम्हें बर्बाद कर सकता हूँ। तो तानिया कहती है तुम एक नंबर के दुष्ट हो और एक मेरे दुश्मन ही हो। तो नाहिर तानिया को नीचे गिरा देता और कहता तुम कौन सी मेरी हित हो, तुम भी मेरी दुश्मनी हो, तुमने मेरा सब कुछ छीन लिया। और ये कहकर नाहिर वहाँ से चला जाता है। तो तानिया खूब रोने लगती है क्योंकि बेचारी बहुत मजबूर है।
और वो नाहिर का कुछ बिगाड़ भी नहीं सकती, इसलिए अपनी किस्मत पे वो रोने लगती है। वह लागे तानिया दिया को कॉल करती है और कहती है, तुम उस जॉब को छोड़ दो, समझी? तो दिया कहती है, तुम ऐसा बात क्यों कह रही हो, तुम इतनी डरी हुई क्यों हो, तुम्हारी बातों से मुझे डर लग रहा है। तो तानिया कहती है, मैं तुम्हें कुछ भी नहीं बता सकती, बस तुम उस जॉब को छोड़ दो, वो जॉब तुम्हारे लिए अच्छा नहीं है, मैं तुमसे जितना कहती हूँ बस तुम वही करो, तुम उस जॉब को छोड़ दो। तो दिया कहती है, मैं इसके बारे में बाद में बात करूँगी क्योंकि मेरे सामने एक दुष्ट चुड़ैल आ गई है। और वो तानिया का फोन कट कर देती है। तो चाहत कहती है, तुमने दुष्ट चुड़ैल किसे कहा? तो दिया कहती है, मैंने तुम्हें ही कहा, तुम क्या कर लोगी? तो चाहत दिया के देह पे पानी फेंक देती है और दिया भी पीछे नहीं हटती, वो भी कॉफी चाहत के देह पे फेंक देती है और यहाँ पे दोनों लड़ने लगते हैं। इसी चक्कर में चाहत दिया को नीचे धकेल देती है, जिसके कारण दिया की तबीयत खराब हो जाती है और वो उठ भी नहीं पाती और उसके साथ वो और कुछ करने ही वाली होती तभी जैसे कुछ स्टाफ आ जाते हैं। तो चाहत बहाना बना देती है कि दिया नीचे गिर गई है, इसे उठा के वहाँ पे रख दो। तो सभी दिया को उठा के वहाँ पे लिटा देते हैं।
वही
दूसरी तरफ तानिया की बातें अक्की सुन लेता और कहता है, तुम किसके बारे में बात कर रही थी और किससे तुम्हें डर लगता है? तो तानिया कुछ भी नहीं कहती। तभी अक्की को करीम का कॉल आता है, करीम सारी बातें अक्की को बता देता है।
और
तो तानिया भी वहीं पे रहती है और कहती है, क्या हुआ दिया को, मुझे भी जाना है। और वो अक्की के साथ ऑफिस चली जाती है। तो वहाँ पे दिया की हालत खराब रहती है। तो तानिया कहती है, दिया उठो ना, उठो ना, क्या हुआ तुम्हें? तभी दिया को होश आता है और वो गले लग जाती है तानिया की। और तानिया दिया से पूछती है, तुम्हें क्या हुआ मुझे बता। तभी उधर से नाहिर और चाहत भी आ जाते और कहते, इतना हल्ला क्यों हो रहा है? तो तानिया नाहिर को जैसे ही देखती है तो समझ में आती है सब कुछ नाहिर ने ही किया होगा और उसका गुस्सा सातवें आसमान पे रहता है। और नाहिर के ऑफिस जाती है और नाहिर पे भड़कने लगती है और कहती है, तुमने मेरी बहन के साथ ऐसा क्यों किया, उसने तुम्हारा क्या बिगाड़ा था? तो नाहिर कहता, तुम जाके अपनी बहन से पूछो, मैंने उसके साथ कुछ भी नहीं किया। तो तानिया कहती, तुम कहोगे मैं तुम्हें विश्वास कर लूंगी, मैं जानती हूँ तुम ही एक नंबर के दुष्ट हो और तुम्हें मेरी बहन के साथ कुछ किया है। तो नाहिर कहता, मैं ऐसी छोटी मोटी कामें नहीं करता हूँ, समझी, मुझे कुछ करना मैं तो बड़ा करूंगा तुम्हारी बहन के साथ, ताकि तुम्हें तकलीफ हो और तुम्हें तकलीफ पहुँचाने मुझे बड़ा ही मजा आता है। तो तानिया गुस्सा से वहाँ से चली जाती है और ये सारी बातें चाहत भी सुन रही होती है। आगे तानिया बाहर आती है और चाहत से कहती है, तुम और प्रेसिडेंट दोनों मेरी बहन से दूर रहना, समझी? तो चाहत कहती है, तुम ही दोनों तो इन दोनों के पीछे पड़ी हुई हो, तुम लोग समझती क्या हो अपने आप को। तो तानिया को बहुत ज़्यादा ही गुस्सा आ जाता है चाहत पर, उसका गला कस के मोकने लगती है और कहती है, अगर तुमने मेरी बहन के साथ कुछ भी किया तो मैं तुम्हें जान से मार दूंगी, तुम्हें भी और प्रेसिडेंट को भी। और चाहत को डरा के वहाँ से चली जाती है। तो चाहत कहती है, दोनों बहनें पागल ही है एक नंबर की। वह आगे तानिया एक दिन की छुट्टी लेती है और अपनी बहन और पिंकी तीनों के साथ बॉक्सिंग सीखने के लिए जाती है। और वहाँ पे पिंकी का दोस्त लेक पे मिल जाता है। तो पिंकी सभी से उसका इंट्रोडक्शन करवाती है। तो लेक तानिया पे लट्टू हो जाता है, उसके आगे पीछे मंडराने लगता है और चाहता है कि तानिया उसे एक्सेप्ट कर ले, पर तानिया ऐसा नहीं करती है। वहीं दूसरी तरफ नाहिर घर आता है और तानिया को ढूंढने लगता है, पर तानिया कहीं भी नहीं मिलती। तो वो पूरी तरह से बौखला जाता है और वो नौरीन के रूम में जाता है और वहाँ पे भी तानिया के बारे में पूछने ही वाला होता है, पर वो नहीं पूछ पाता। आगे पूरी तरह से नाहिर परेशान रहता है, आखिरकार तानिया कहाँ गई है। वहीं दूसरी तरफ तानिया, लेक, पिंकी और दिया सभी मिलकर घूम रहे होते हैं और गेम खेल रहे होते हैं और मस्ती कर रहे होते हैं और उन चारों को बहुत ही मजा आ रहा होता है घूम फिर के। आगे तानिया जाने लगती है तो लेक कहता है, मैं तुम्हें घर पे ड्रॉप कर देता हूँ। तो तानिया कहती है, कोई ज़रूरत नहीं है, मैं टैक्सी लेके चली जाऊंगी। तो लेख तानिया से कहता है क्या तुम मेरे भाई के वेडिंग में आओगी? तो तानिया कहती मैं इसके बारे में सोचूंगी। और लेख तानिया को देखता ही रह जाता है क्योंकि लेख तानिया को बहुत ज्यादा ही पसंद करने लगता है, पर तानिया कोई भाव ही नहीं देती।
वेल आगे तानिया घर आती है तो नाहिर पूरे गुस्से में रहता है और तानिया से कहता है तुम क्यों बाहर गई थी, मैंने तुम्हें कहा था जाने को, मैं तुम्हारा बॉस हूँ ना कि तुम्हारी नौरीन बॉस है। तो तानिया कहती ठीक है तुम मुझे काम से निकाल दो, इसमें तुम्हारा ही तो फायदा है। तो नाहिर कहता तुम्हें क्या लगता है मैं तुम्हें काम से निकालूंगा, बिल्कुल नहीं। और उसके साथ फिर से जबरदस्ती करने लगता है।
तो
तानिया नाहिर के इस बिहेव को देख के रोने लगती है। तो नाहिर उसे छोड़ देता है और तानिया वहाँ से चली जाती है और बाहर जाके खूब फूट फूट के रोने लगती है और सोचती है मेरी किस्मत में आखिरकार क्या लिखा हुआ है, मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा है, मैंने किसका क्या बिगाड़ा है, और अपने आप को संभालने की कोशिश करती है। वेल आगे सभी डिनर कर रहे होते हैं तो सावित्री कहती है कितना अच्छा लग रहा है आज पूरा परिवार हम लोग के साथ डिनर कर रहा है और हमारी फैमिली कितनी अच्छी है। तो करीम कहता है मॉम मैं कहीं बाहर जाने वाला हूँ, मैं इसके साथ रहूंगा। तो नाहिर कहता है चलो ठीक है। आगे सावित्री कहती ठीक है करीम तो नहीं रहेगा और अक्की बिजी रहता है, तुम लोग तो जा सकते हो मेरे साथ पार्टी में क्योंकि इनकी दोस्त के बेटे की शादी है उसमें हम लोग को जाना है। तो नाहिर मना नहीं कर पाता, अपनी मॉम की भी बातों को मानना ही पड़ता है।
कहीं
तो सावित्री कहती है तानिया तुम भी चलना हमारे साथ क्योंकि तुम भी हमारे परिवार का हिस्सा हो, तुम भी नौरीन के साथ ही रहना। तो तानिया मना नहीं कर पाती और तानिया कहती ठीक है मैं भी आप लोग के साथ जाऊंगी। आगे नाहिर पूरी गुस्से में कहता है ये जाके वहाँ पे क्या करेगी। सावित्री कहता है ये हमारे साथ जाएगी, तुम्हें इतना प्रॉब्लम क्यों हो रहा है, तुम अच्छी अच्छी बातें करो ना, इतना खड़ूस बनने की कोई जरूरत नहीं है। वह आगे तानिया दिया को कॉल करती है और कहती है तुम बाहर जा रही हो, तुम अपने आप की देखभाल करना और अपनी हिफाजत करने की कोशिश करना। तो दिया कहती है दी तुम इस तरह बात क्यों कर रही हो, तुम्हें किससे डर लग रहा है मुझे बताओ तो। तो तानिया कहती है मुझे तुम्हारी फिक्र हो रही है इसलिए मैं तुमसे कह रही हूँ क्योंकि मुझे करीम पे विश्वास नहीं है, इसलिए तुम अपनी देखभाल करना। तो दिया कहती मैंने बॉक्सिंग भी सीखा है तानिया, इसलिए तुम टेंशन मत लो, मैं उसे एक घुसा मार के नीचे गिरा दूंगी अगर उसने मेरे साथ कुछ भी करने की कोशिश की। तो तानिया दिया को सारी बातें समझा बुझा देती है। दिया कहती ठीक है मैं आपकी सारी बातों को समझ ली। आगे तानिया अपने रूम में चली जाती है,
और अपने रूम को लॉक कर देती है, लेकिन उससे पहले ही नाहिर उसके रूम में रहता है और तानिया के साथ जबरदस्ती करने लगता है। तो तानिया कहती है तुम मुझे छोड़ क्यों नहीं देते, तुम मेरे साथ ऐसा क्यों करते हो। और तानिया रोने लगती है। तो नाहिर कहता है तुम्हें क्या लगता है मैं तुम्हें आसानी से छोड़ दूंगा, बिल्कुल भी नहीं, वैसे आज मेरा मूड नहीं है तुम्हारे साथ सोने का, इसलिए मैं जा रहा हूँ। और वो वहाँ से चला जाता है। तो तानिया अपनी हालत पे रोने लगती है। वेल नेक्स्ट डे सभी उस लोकेशन पे पहुंच जाते हैं जहाँ पे शादी होने वाली होती है और वहाँ पे वो लोग देख रहे होते हैं। तो सावित्री कहती है नाहिर तुम्हारी और गंगा की शादी यहीं पे हुई थी।
तो ये बात कहते कहते वो चुप हो जाती है और अपने बेटे से माफी मांगने लगती है। तो नाहिर कहता है इसमें मामा आपकी कोई गलती नहीं, बस हुई थी इसलिए आपको याद आ गई। आगे तानिया भी ये सारी बातें सुन लेती है और तानिया वहाँ से चली जाती है और बाहर जाके बैठ जाती है। तभी उधर से लेक आता है ड्रिंक लेके। तो तानिया कहती है क्या बात है तुम यहाँ पे, क्या तुम कोई गुंडे हो, तुमने मेरा पीछा कर रहे थे क्या? तो लेक कहता है मैं ऐसा नहीं हूँ, तुम मेरे बारे में गलत सोच रही हो, मेरे भाई की ही शादी है और तुम यहाँ मुझे मिल गए, मुझे बहुत खुशी हुई। तो तानिया कहती है मैं यहाँ पे किसी की देखभाल कर रही हूँ, मैं उन्हीं के साथ आई हूँ।
तो लेक कहते हैं ठीक है हम लोग रात को मिलते हैं। तानिया वहाँ से चली जाती है।
वेल आगे सभी रेडी हो जाते हैं शादी को देखने के लिए। तो नाहिर कहता है चलिए मॉम आप किसका वेट कर रहे हैं? तो नौरीन कहती है तानिया का वेट कर रही हूँ, मैंने उसे एक ड्रेस दिया, शायद उस ड्रेस में वो बहुत ज्यादा ही सुंदर लगेगी।
तानिया
तो नाहिर कहता है वो एकदम सुंदर नहीं लगेगी।
तो नौरीन कहती ठीक है भाई आप उसे देखिएगा ही मत, अगर उसको देख के आपकी आंखें खुली की खुली नहीं रहेगी तब आप मुझे बोलिएगा। तो नाहिर ये बात सुनकर चुप हो जाता है।
तो सावित्री कहती है वो ड्रेस लेना नहीं चाह रही थी, लेकिन हमने उन्हें मजबूर किया और कहा तानिया तुम ये ड्रेस पहन के आना। तो तानिया वो ड्रेस पहनने के लिए रेडी हो गई। तभी उधर से तानिया आ जाती है और वो बहुत सुंदर लग रही होती है और नाहिर की आंखें खुली की खुली रह जाती है तानिया को देखकर, पर वो तानिया से कुछ कह भी नहीं पाता। तो नौरीन कहती है क्या बात है तानिया, तुम बहुत सुंदर लग रही हो। वह आगे सभी वहाँ वेडिंग में चले जाते हैं और वहाँ सभी से मेल मिलाप होता है और सभी एक दूसरे का इंट्रोडक्शन करवाते हैं। आगे फोटो शूट भी होता है। तो लेख तानिया को बारे में कहता है मैं इसे जानता हूँ क्योंकि ये कुछ दिन पहले मुझे सिटी के बाहर मिली थी, इसलिए मैं इसके बारे में जानता हूँ। तो नाहिर ये बात सुनकर पूरी तरह से शौक हो जाता है और उसे गुस्से में पूरी तरह से लाल पीला हो जाता है, पर वो कुछ कर नहीं सकता और तानिया को वो पूरी तरह से एंग्री लुक दे रहा होता है। तानिया उसे और चिढ़ाने लगती है और लेक के करीब जाने लगती है। तो लेक को भी बहुत अच्छा लगता है कि तानिया उसके करीब रहने लगती है, क्योंकि लेक तो पूरी तरह से लट्टू होता है तानिया पे। आगे तानिया पूरी कोशिश करती है नाहिर को जलाने की और उसे पूरी तरह से तकलीफ देने की, तो वो लेक के करीब ही रहने की कोशिश करती है। आगे नौरीन के पास वो जाती है, तभी उधर से लेक भी आ, आ जाता है और उन दोनों के लिए खाना लेके आता है। तो नाहिर लेक की पूरी तरह से बेइज्जती करके वहाँ से चला जाता है। तो तानिया बात को संभाल लेती है और उससे माफी मांग लेती है। तो लेक कहता है कोई बात नहीं, आगे उन लोग को खाना दे देता है। आगे दुल्हन बुके फेंकने वाली होती है तो कहती है तानिया चलो नौरीन तुम भी ये बुके लेना, शायद तुम्हारी शादी जल्दी हो जाए। तो नौरीन तानिया और सभी चले जाते हैं उस बुके को लेने के लिए। पर वहाँ पे कुछ लोग तानिया को धक्का देते हैं तो वो लेक पे गिर जाती है, तो लेक उसे बचा लेता है। वह आगे दुल्हन बुके फेंक देती है और वो बुके जाके सीधा नौरीन की गोदी में आके गिरता है। तो नौरीन बहुत खुश होती है। तभी उधर से नाहिर आता है तो नौरीन कहती है भाई आपने देखा ये बुके मुझे मिला है। तो नाहिर कहता है मैंने वो भी देखा तुम्हारे साथ क्या हुआ और मैं वो भी देख रहा था जो तानिया ने कर रहा था, ए टू जेड मैंने हर कुछ देखा यहाँ पे। तो नौरीन कहती है भाई आपने ड्रिंक किया है? तो नाहिर कहता है नहीं मैंने ड्रिंक नहीं किया है। तो तानिया वहाँ पे लेक से कहती क्या तुम मेरे साथ डांस करना चाहते हो? तो लेक कहता है हाँ मैं तुम्हारे साथ डांस करना चाहता हूँ। और नाहिर को चिढ़ाने के लिए वो लेक के साथ डांस करने के लिए चली जाती है। तो नाहिर नौरीन को लेके वहाँ से चला जाता है। तो नौरीन कहती है भाई आपको वहाँ पे डांस करना चाहिए ना कि लेक को, आपको उसकी जगह होना चाहिए, भाई आप जाइए ना। तो नाहिर नौरीन की बात सुनकर वहाँ से चला जाता है और तानिया के पास जाने लगता है। वहाँ पे तानिया और लेक दोनों डांस कर रहे होते हैं। तो वो तानिया को अपनी तरफ कर लेता है और कहता है चलो मुझे तुमसे कुछ काम है, मुझे तुमसे कुछ बातें करनी है, और खींच के लेके वहाँ से चला जाता है।
और तानिया को कहता है तुम अपने आप को क्या समझती हो, तुम सिर्फ मेरी हो, मैं ही तुम्हारे साथ कुछ भी कर सकता हूँ, तुम किसी और मर्द के साथ क्यों इस तरह नाच रही थी?
तो तानिया नाहिर से कहती है तुम नशे की हालत में हो, तुम होश में नहीं हो। तो नाहिर तानिया की बात नहीं सुनता, उसके साथ जबरदस्ती करने लगता, उसके साथ वो रात बिता लेता है। वेल वही दूसरी तरफ करीम भी दिया के साथ टाइम स्पेंड करने के लिए एक प्लान बनाता है और वो प्लान में कामयाब भी हो जाता है और उसे एक होटल रूम में ले जाता है जहाँ पे सिर्फ एक ही चाबी रहती है और एक ही रूम रहता है। दिया को वॉशरूम जाना होता है इसलिए वो रूम ले लेती है और वो दोनों एक साथ एक ही रूम को शेयर करते हैं। तो करीम अपना प्लान पूरा करने के लिए दिया के करीब जाने की कोशिश करता है, पर दिया भी उसके किए किराए पे पानी फेर देती है, उसे कस के धक्का मार देती है। उसके बाद उसे चाकू से डरा के रूम से बाहर निकालने को कहती है और कहती है तुम यहाँ से चले जाओ, तुम्हें क्या लगता है मैं आम लड़की हूँ, मैं तुम्हें सबक सिखा के रहूंगी, और उसे वहाँ से निकाल देती है। तो करीम ये सब देखकर डर जाता है। वेल वहीं दूसरी तरफ नाहिर तानिया के साथ टाइम स्पेंड कर लेता है और वहाँ से वो चला जाता है। तो तानिया अपनी हालत को देखकर पूरी तरह से शौक में रहती है। तो तभी उसे याद आता है कि नाहिर और गंगा की शादी यहीं पे हुई थी, शायद गंगा की तस्वीर होगी। तो वो उस रूम में जाती है और वहाँ जाके वो पर्दा हटाने ही वाली होती है, तभी नाहिर आ जाता और कहता तुम अपने गंदे हाथों से यहाँ के किसी सामान को नहीं छू सकती, तुम जाओ यहाँ से और गाड़ी में जाके बैठो।
कि
तो तानिया वहाँ से चली जाती है।
तो नाहिर उस तस्वीर से वो पर्दा हटाता है, वो तस्वीर गंगा की रहती है। तो नाहिर कहता है मैं तुम्हारे लिए देखो ये सब कुछ कर रहा हूँ,
मैं तुम्हारे मौत का बदला तानिया से ले रहा हूँ, मैं उसे हजार बार दस हजार बार उसे तकलीफ दूंगा
ताकि तुम्हें इंसाफ मिल सके। गंगा तुम खुश होना। और उसी फोटो से बातें करने लगता है और कहता है मैं तानिया से बदला लेके रहूंगा।
वह लाके लेक बाहर में तानिया का वेट कर रहा होता है, तब उधर से तानिया आ जाती है। तो लेक कहता है तानिया तुम कहाँ चली गई थी, क्या तुम ठीक हो? तो तानिया कोई जवाब नहीं देती। तब उधर से नाहिर भी आ जाता है और तानिया को कहता है तुम जाके गाड़ी में बैठो, मैं इससे बात करता हूँ। तो तानिया डर से वहाँ से चली जाती है। तो लेक कहता है तुम तानिया के साथ जबरदस्ती नहीं कर सकते हो, उससे जिससे मिलना है वो मिल सकती है। तो नाहिर कहता है तुम अभी बच्चे हो, बच्चे की तरह ही रहो। तो लेक कहता है मैं बच्चा नहीं हूँ, मैं तानिया से प्यार करता हूँ, मैं तुम्हें उससे छीन के रहूंगा और तुम कुछ कर भी नहीं सकोगे। तो नाहिर ये बात सुनकर पूरी तरह से शौक हो जाता है।